Hey guys और welcome to my channel V technical. So guys इस वीडियो में सीखेंगे Excel बेसिक में Alignment Group. तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। Alignment group home टैब में यहाँ पर होता है। तो Alignment Group में बहुत सारे ऑप्शंस दिए होते हैं, तो आज इन्हीं को सीखेंगे इस वीडियो में। इस सेल की मैंने यहाँ से हाइट थोड़ी ज़्यादा कर रखी है क्योंकि आपको पता चले कि हमें टॉप अलाइनमेंट कहाँ पर यूज़ करना है। तो टॉप अलाइनमेंट जैसे हम कोई टेबल बनाते हैं तो वहाँ पर हम जो हमने सेल में टेक्स्ट लिखा होता है उसे हम टॉप में दिखाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें क्लिक करूँगा, मैं सेल को मैं यहाँ पर से सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पर मैं इसमें फर्स्ट वाले में यहाँ पर मैं क्लिक कर जो भी मैंने टेक्स्ट लिखा है ये टॉप में आ जाएगा। यहाँ पर मैं कोई नंबर टाइप करूँगा और एंटर करूँगा, ठीक है। अब मैं इसे सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पर से मैं सेल में लिखूंगा वो मैं यहाँ पर टॉप अलाइन में कर सकता हूँ, ठीक है। तो मैं इसे कंट्रोल जेड कर दूंगा फिर से और यहाँ पर हम सीखेंगे फिर इसके आता है मिडिल में आता है। जैसे मैंने ये अलाइनमेंट लिखा है उसे मैं मिडिल में कैसे करूँगा, तो इसे सिलेक्ट करूँगा और सेकंड में ऑप्शन मिलेगा मिडिल, क्लिक करूँगा तो ये मिडिल में आ जाएगा। लेफ्ट अलाइन में हम कैसे इसे सिलेक्ट कर सकते हैं, यहाँ पर मैं कुछ टाइप करूँगा टेक्स्ट, ठीक है। यहाँ पर मैंने टेक्स्ट टाइप किया और यहाँ पर नंबर से टाइप किया तो आप देखेंगे कि टेक्स्ट इस साइड लेफ्ट अलाइन में आ गया और ये राइट अलाइन में आ गया। राइट अलाइन में इसलिए आया क्योंकि नंबर जो होते हैं राइट अलाइन में आते हैं और जो टेक्स्ट होता है लेफ्ट अलाइन में आते हैं। तो Excel नंबर और टेक्स्ट को डिफाइन कर लेते हैं। तो यहाँ पर जैसे टेक्स्ट होगा और यहाँ पर नंबर होगा वो Excel यहाँ पर जनरल में दिखा देता है। पिछले वीडियो में बता दिया है, वीडियो देखना चाहते हो तो लिंक आई बटन और डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां से आप देख सकते हो। अब यहाँ पर बात करेंगे अलाइनमेंट लेफ्ट, तो यह इसे मैंने सिलेक्ट किया और मैं यहाँ पर अलाइनमेंट लेफ्ट को सिलेक्ट करूंगा, ठीक है। तो इसमें क्लिक करूंगा तो ये लेफ्ट में ही है। अगर मैं इसे सेंटर में करूँगा तो ये सेंटर में आ जाएगा, तो ये लेफ्ट में है, ठीक है। अब यहाँ पर बात आएगी सेंटर, अब लेफ्ट अलाइन में है, ठीक है। अब इसे सेंटर में कैसे करूंगा, तो यहाँ पर से मैं क्लिक करूंगा, यहाँ पर ये सेंटर में हो जाएगा, ठीक है। उसी तरह बॉटम की, तो पहले ये सेंटर में होगा, मान लीजिए मैंने इसे सेंटर में किया, अब इसे बॉटम में कैसे करूँ, इसे मैं टॉप अलाइन में कर देता हूँ, ठीक है। और इसके बाद ये बॉटम करूंगा, इसमें क्लिक करूंगा तो ये बॉटम में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर से हम इसमें बॉटम में कर सकते हैं कोई भी टेक्स्ट को। और यहाँ पर मान लीजिए कि मैंने अलाइनमेंट लेफ्ट में है अभी, अब मैं इसे राइट में करना है तो यहाँ पर मैं इसमें क्लिक करूंगा, ठीक है। तो ये राइट हो जाएगा, अलाइनमेंट जो लेफ्ट होगा वो राइट हो जाएगा, ठीक है। अब बात आती है यहाँ पर दो ऑप्शन और मिलते हैं हमें इसमें, डिक्रीज इंडेंट और इंक्रीज इंडेंट, ठीक है। इंक्रीज में मैंने यहाँ पर मिड अलाइनमेंट लिख रखा है, सिलेक्ट करूंगा और यहाँ पर मैं इसे इंक्रीज अलाइनमेंट, जैसे मैं इसमें क्लिक करते रहूंगा तो यहाँ पर ऑटोमेटिक राइट साइड को जाएगा, ठीक है। तो ये लेफ्ट को जाएगा, डिक्रीज करूंगा तो। और इसके बाद अगर मैंने मान लीजिए यहाँ पर जो ये लिखा है सेंटर, और तो मैं इसे यहाँ से करूंगा तो ये इस साइड को जाएगा, ठीक है। यहाँ से करूंगा तो उस साइड को जाएगा और यहाँ से करूंगा तो इस साइड को जाएगा। तो ये डिक्रीज और इंक्रीज कर सकते हैं हम किसी भी हम टेक्स्ट को लेफ्ट साइड से राइट साइड को कर सकते हैं। उसकी जो इंडेंट होगी उसे डिस्क इंक्रीज कर सकते हैं। इस अब बात करेंगे यहाँ पर मर्ज टैब की, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने कुछ टेक्स्ट टाइप किया है, तो यहाँ इन दो सेलों में से पांच सेलों को मैंने यहाँ पर मर्ज कर रखा है, ठीक है। मर्ज करके यहाँ पर टेक्स्ट टाइप किया है, तो इसे मैं डिलीट कर देता हूँ यहाँ पर, और यहाँ पर से मैंने इसका कलर नो कलर कर दूंगा, ठीक है। नो कलर कर दिया और जो मर्ज कर रखा है उसे अनमर्ज कर दिया, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, इसे मैंने ये टेक्स्ट टाइप कर रखा है तो आप देखेंगे अब मैं इसे मर्ज कैसे करूंगा, इतनी मैं सेल सेलेक्ट कर लूंगा इतनी एरिया, और यहाँ पर मर्ज टैब में जाऊंगा तो मर्ज हो जाएगा, ठीक है। ये सेंटर में भी आ गया। अब मैं क्या करूंगा, इसमें कलर कर दूंगा यहाँ से, तो यहाँ पर से मैंने ये कलर ले लिया और इसमें ये कलर कर दिया। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर इसका, तो यहाँ पर मैं इसकी फॉन्ट साइज बढ़ा लूंगा, ठीक है। और इसके बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर ये मर्ज में आ गया, और यहाँ पर मैं कुछ टाइप करूंगा, जैसे कि मैंने टाइप किया राम और श्याम, ठीक है। मैंने दो, दो टेक्स्ट टाइप किए हैं यहाँ पर, आप देखेंगे, ठीक है। यहाँ पर मैंने दो टेक्स्ट टाइप किया है, तो आप देखेंगे कि ये दो नेक्स्ट लाइन में लाइन में चले जा रहे हैं, ठीक है। अब इसमें क्या करूँगा, इतनी को मैं वैल्यू में यहाँ पर सिलेक्ट करूँगा, इतना मैं सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पर मर्ज में जाऊँगा तो इतनी एरिया मर्ज हो जाएगी, ये सेंटर में भी हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह हम मर्ज कर सकते हैं। और यहाँ पर से मैं इसमें दोबारा क्लिक करूंगा तो ये मर्ज हो जाएगा, और इसमें दोबारा क्लिक करूंगा तो ये मर्ज हो जाएगा, ठीक है। ये मर्ज नहीं होगा, ठीक है। अब मैं इसे पूरा सिलेक्ट करूंगा। पिछली वीडियो में मैंने इसे कैसे डिलीट करते हैं वो भी बता दिया था, आप देख लेना पिछली वीडियो, लिंक आई बटन और डिस्क्रिप्शन में दिया है। तो यहाँ पर मैं क्लियर कर दूंगा, ठीक है। ये क्लियर हो गया। पर हमें ऑप्शन मिलता है रैप, ठीक है। अब मैंने यहाँ पर टाइम टेक्स्ट टाइप किया है, आप देखेंगे, ठीक है। इसके बाद हमें ऑप्शंस मिलता है ओरिएंटेशन। यहाँ पर ओरिएंटेशन में जैसे मैंने यहाँ पर टाइम, टाइम टेक्स्ट टाइप किया है, तो मैं जैसे ओरिएंटेशन में जाऊंगा यहाँ पर मुझे बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। एंगल काउंटर क्लॉक्स वाइज होगा, ठीक है। मैं इसे क्लिक करूंगा तो ये उसी एंगल में यहाँ पर उसी एंगल में ये ओरिएंटेट हो जाएगा, ठीक है। और इसी तरह इसमें बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं, जैसे कि angle clockwise, vertical clockwise, rotate clockwise और रोट टेक्स्ट डाउन और फॉर्मेट सेल अलाइनमेंट, ठीक है। तो ये फॉर्मेट सेल में मैं जैसे ही क्लिक करूंगा तो यहाँ पर ये फॉर्मेट सेल अलाइनमेंट का यहाँ पर फॉर्मेट सेल ओपन हो जाएगा। तो फॉर्मेट सेल में हमें क्या मिलता है, हॉरिजॉन्टल वर्टिकल, ठीक है। तो इसमें हम अपने हिसाब से फिक्स कर सकते हैं और इसके wrap text, shrink to fit और सेल्स मिलता है, मर्ज हम कर सकते हैं इसे। इसे मर्ज में क्लिक करेंगे तो मर्ज भी हो जाएगा। और यहाँ पर यहाँ पर हमें एक ऑप्शन मिलता है ओरिएंटेशन, ठीक है। हम अपने टेक्स्ट को अपने हिसाब से यहाँ से कन्वर्ट कर सकते हैं उसी एंगल में, ठीक है। तो मैं यहाँ पर से ये वाला एंगल ले लूँगा माइनस फोर्टी फाइव डिग्री या फिर माइनस फोर्टी फाइव ले लूँगा। और इसके बाद यहाँ पर मर्ज मैं भी सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पर हमें ऑप्शन से मिलता है ओके, ठीक है। मैं यहाँ पर फॉर्मेट सेल जैसे ही ओपन होगा ओके कर दूंगा। इसे मैंने सिलेक्ट किया है और यहाँ पर से इसे ओके कर दूंगा। तो आप देखेंगे कि फॉर्मेट सेल हम यहाँ पर से भी ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर से क्लिक करेंगे तो यहाँ पर से फॉर्मेट सेल ओपन हो जाएगा, ठीक है। ये शॉर्ट तरीका है। और इसके बाद यहाँ पर से कंट्रोल और वन प्रेस करेंगे तो यहाँ पर फॉर्मेट सेल फिर भी हम ओपन कर सकते हैं। अब इसके बाद बात करेंगे, यहाँ पर हमें मिलता है रैप टेक्स्ट और मैंने यहाँ पर टाइम फील टेक्स्ट टाइप किया है, जैसे कि आप देखेंगे रैप टेक्स्ट में है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर कुछ टेक्स्ट टाइप करता हूँ, यहाँ पर नेम लिख देता हूँ, नेम, और यहाँ पर लिख देता हूँ सिटी, ठीक है। मैंने नेम और सिटी यहाँ पर टाइप किए, ठीक है, और एंटर किया तो आप देखेंगे ये दो नेम है, ठीक है। और इसे हम फिक्स करने के लिए रैप टेक्स्ट में जाएंगे और क्लिक कर देंगे तो ये ऑटोमेटिकली रैप टेक्स्ट में आ जाएगा, ये इसी के नीचे फिट हो जाएगा, इसी सेल में फिट हो जाएगा। हम रैप टेक्स्ट दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैं नेम टाइप करूंगा और इसके बाद ऑल्ट और एंटर प्रेस करूंगा तो यहाँ पर मैं इसके, ठीक है, तो यहाँ पर मैं सिटी लिख देता हूँ, एंटर कर दूंगा तो आप देखेंगे कि ये एक ही टैब में आ गए। जैसे मैं रो के हाइट फिक्स करूंगा तो, तो यहाँ पर ये नेम और सिटी एक ही टेक्स्ट एक ही सेल में आ गए हैं। तो इस तरह हम रैप टेक्स्ट कर सकते हैं बिना रैप टेक्स्ट में जाए, शॉर्टकट की से हम कर सकते हैं। अब यहाँ पर Alignment group कंप्लीट होता है। अब हम यहाँ पर एक फ्लैश फिल का एग्जांपल लेंगे, ठीक है। तो आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर रमेश और 18 और दिल्ली देख रहे होंगे। तो आप यहाँ पर ये रमेश जो है यहाँ पर नेम है और 18 जो है उसकी एज है और सिटी जो है दिल्ली है, ठीक है। अब हमें इन्हें अलग-अलग कॉलम में कन्वर्ट करना है, ठीक है। नेम को नेम वाले कॉलम में, एज को एज में और सिटी को सिटी में, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, अगर हम मैनुअली करेंगे तो हमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। जैसे रमेश लिखेंगे और यहाँ पर उसकी एज लिखेंगे, ठीक है, और उसके बाद यहाँ पर लिखेंगे हम उसकी सिटी लिख देंगे, ठीक है। अगर हम एक एक करके करेंगे तो हमें काफ़ी ज़्यादा टाइम लगने वाला है। तो हम क्या करेंगे, इसे हम यहाँ पर से इन दोनों, तो यहाँ पर मैं पहले इन दोनों को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पर डिलीट बटन से डिलीट कर दूंगा, ठीक है। मैंने रमेश पहले ही लिख लिया। इसके बाद क्या करेंगे, हमें होम टैब में एक ऑप्शन मिलता है, यहाँ फील्ड में ऑप्शन मिलता है फ्लैश फिल, इसमें क्लिक करना है। तो जैसे हम फ्लैश फिल में क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे जो जो नेम है वो यहाँ पर एक ही जो नेम वाले कॉलम है उसमें आ चुकी है, जैसे कि रमेश, रवि और इसी तरह और नेम आ चुके। फर्स्ट वाले के हम यहाँ पर एज लिखेंगे, जैसे कि इसकी 18 एज लिखेंगे और एंटर प्रेस करेंगे। और इसके बाद 18 एज को हमें सेलेक्ट कर लेना है और दोबारा हमें यहाँ पर फ्लैश टैब में नहीं जाना है, इस एज को सिलेक्ट करना है और, और प्रेस करना है कंट्रोल और ई, ठीक है। जैसे हम कंट्रोल और ई प्रेस करेंगे तो यहाँ पर ऑटोमेटिक इन सभी की एज यहाँ पर निकल जाएगी एक ही बारी में, ठीक है। हम सिटी में भी वही करेंगे, जो हमने उसकी सिटी होगी वो यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। यहाँ पर मैं इनकी सिटी लिखूंगा और इसका एंटर करूंगा, ठीक है। उसी सेल में जाना है और कंट्रोल और ई प्रेस कर दूंगा। जैसे मैं कंट्रोल ई प्रेस करूंगा तो यहाँ पर सभी के वो निकल गए। पर अगर मान लीजिए कि इसके बाद मुझे एज नहीं निकालनी है और यहाँ पर, यहाँ पर मैंने यहाँ पर सिटी लिख ली है, अब इसके बाद हमें इसकी सिटी निकालनी है, नेम के बाद सिटी निकालनी है एज को छोड़ के, ठीक है, इसमें से। तो यहाँ पर मैं क्या लिखूंगा, इसकी जो सिटी होगी वो लिख लूंगा। यहाँ पर मैंने सिटी लिखी और एंटर किया और इसे सिटी को सिलेक्ट किया और इसके बाद कंट्रोल और ई प्रेस कर दिया, ठीक है। कंट्रोल और ई प्रेस किया तो आप देखेंगे वही सिटी यहाँ पर निकल चुकी है जो एक लाइन में। फ्लैश फील्ड को हम इस तरह यूज़ कर सकते हैं excel शीट में। हमें काफ़ी ज़्यादा डेटा होने में हम इस तरह के शॉर्ट फॉर्म यूज़ करेंगे excel में, ताकि हमारा टाइम बच सके और काम भी excel में हमारा वर्क जो होगा वो जल्दी निपट जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों अब इसके बाद एक एग्जाम्पल लेंगे यहाँ पर Alignment group का। इसे हमने पूरी कम्प्लीटली सीख लिया, लेकिन इसका एक एग्जांपल हम यहाँ पर करेंगे ताकि हमें क्लियर हो कि Alignment group किस तरह हम excel फाइल में टेबल में हम यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक टेबल बनाते हैं और इस Alignment group का यूज़ करते हैं ताकि हमें ये समझ में आए, ठीक है। तो यहाँ पर एग्जांपल के तौर में हम एक टेबल रेडी करेंगे। तो यहाँ पर आपको ये टेबल अभी कुछ ठीक रही होगी, इसमें कुछ फॉर्मेट हमने कुछ भी हमने इसमें सेट नहीं कर रखा है। तो हम इस टेबल को अभी रेडी करेंगे। सबसे पहले हम इसकी हाइट थोड़ी इन दोनों को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर मर्ज टैब में जाके इन्हें मर्ज कर देंगे, ठीक है। और इसी तरह इसे भी सिलेक्ट करेंगे और इसे मर्ज टैब में जाके मर्ज कर देंगे, ठीक है। और इसे भी सिलेक्ट करेंगे वर्किंग डे को। अब बात करेंगे हमारे पास इतना डेटा है, अब इसे सिलेक्ट करेंगे और मर्ज टैब में जाके इसे मर्ज कर देंगे, ठीक है। और इसे डिडक्शन को सिलेक्ट करेंगे और इसके बाद इसे भी मर्ज टैब में जाके मर्ज कर देंगे। इसे सिलेक्ट करेंगे और इसे भी मर्ज टैब में जाके मर्ज। तो इस तरह का हमारे पास डेटा आएगा। अब इसे सिलेक्ट करेंगे और इसकी रो को थोड़ी हाइट बढ़ा लेंगे रो की, इसमें से हम ले लेंगे ओरिएंटेशन में जाएंगे, ओरिएंटेट कर देंगे अपने हिसाब से, ठीक है। ये इस तरह से कर देंगे और यहाँ पर हम लेंगे इसे भी ओरिएंटेट कर देंगे अपने हिसाब से, इस तरह से हम ओरिएंटेट कर देंगे। अब ग्रॉस पे को भी हम ओरिएंटेट कर देंगे, जैसे हम इसे एंगल काउंटर ओरिएंटेट करेंगे तो इस तरह का दिखेगा। फिर वर्किंग डे को भी हम यहाँ पर ओरिएंटेट कर देंगे, ठीक है। रैप टेक्स्ट को सिलेक्ट कर देंगे और इसी तरह डीओ को भी सेंटर में कर देंगे, ठीक है। डीओ को हम यहाँ पर सेंटर में कर देंगे और इसी तरह हम इन तीन चारों को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर से इसे सेंटर में, इन चारों को हम सेंटर में कर देंगे। अब इसका थोड़ी सी हाइट ले लेंगे। तो इस तरह का हमारे डेटा को हम इस तरह सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर हम जाएंगे बॉर्डर टैब में और इसमें से एक ऑल बॉर्डर सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। तो इस तरह का ये डेटा दिखने लगे, इस तरह से टेबल का फॉर्मेट में दिख रहा है। अब क्या करेंगे, इसमें से हम कुछ अलग-अलग कलर भी कर सकते हैं इसमें, जो कि ये डेटा काफ़ी और, अ, ठीक लगे। तो यहाँ पर इसे बेसिक सैलरी को सिलेक्ट करेंगे और इसके बाद इसे यहाँ पर से इसे भी ओरिएंटेट कर कि ये डेटा हमें काफ़ी अच्छा लग रहा है। इसमें हमने क्या दे रखा है, फर्स्ट में मंथ दे रखा है और बेसिक पे यहाँ पर हमने जो सैलरी में बेसिक पे होगा लिख रखा है। और इसके बाद ग्रॉस पे है, ग्रॉस पे लिखा है, वर्किंग डेज लिख रहा है, जितने वर्क काम किया है। फिर अलाउंस में हमारे दो ऑप्शन आते हैं, यहाँ पर अलाउंस दो होते हैं, डीए और टीए होते हैं और एक एचआरए भी होता है। यहाँ पर हमने एचआरए अभी ऐड नहीं कर रखा है। और इसके बाद हमने डिडक्शन में पीएफ और ईएसआई लिख रखा है और इसके पे बिल लिख रखा है। अब क्या करेंगे, इसमें और इसमें अलग, अ, फॉर्मेट ले लेंगे, ठीक है। इसमें सेलेक्ट करेंगे और इसमें से कलर ले लेंगे, ठीक है। और इसके सेकंड वाले में हम इसे सेलेक्ट करेंगे, डिडक्शन को सिलेक्ट करेंगे, अलाउंस के बाद डिडक्शन को सिलेक्ट करेंगे और इसमें भी एक कलर दे देंगे, ठीक है। इस तरह का कलर दे देंगे। अब इन दोनों को सिलेक्ट करेंगे, इसमें कलर कर देंगे, जो कि इन दोनों के फॉरवर्ड में काफ़ी ठीक लगेगा, तो इन दोनों का कलर दे देंगे और इन्हें भी सिलेक्ट करेंगे और इस तरह इसमें भी एक कलर दे देंगे ताकि ये अलग दिखे और डिफरेंट दिखे, ठीक है। ठीक है, और इन्हें सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर से इसमें एक कलर कर देंगे, कलर बॉक्स में जाएंगे और यहाँ पर से एक कलर ले लेंगे इसमें रेड, तो इसमें से एक कलर ले लेंगे। अब इसके बाद इसे सेलेक्ट करेंगे पेएबल को और इसमें भी एक कलर कर देंगे, ठीक है। दोस्तों इस वीडियो में यहीं तक और नेक्स्ट वीडियो में सीखेंगे Excel के अदर फॉर्मेट, अदर ऑप्शंस। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।